जय हिंद एवरीवन। CBSE का सैंपल पेपर तो आपने देखा ही होगा, साथ ही साथ लगा भी लिया होगा। अब बारी है CBSE के सैंपल पेपर को डिकोड करने की। अब आप सोच रहे हो कि भैया सब कुछ तो हमें पता ही है कि किस चैप्टर से कितने नंबर का क्वेश्चन आएगा, तो इसमें डिकोड करने वाली कौन सी बात है। बिल्कुल डिकोड जो चीज़ मैं आपके लिए करने वाला हूँ ये बहुत ही ज़्यादा आपके लिए हेल्पफुल होने वाली है। तो इस वीडियो को पूरा देखिएगा और आपको चीज़ें समझ में आ जाएंगी कि कौन से चैप्टर से आपके चार नंबर के क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, कौन से चैप्टर के तीन नंबर के क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं और कौन से चैप्टर से दो नंबर के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। साथ ही साथ हम ये भी डिवाइड करने की कोशिश करेंगे कि अलजेब्रा और ज्योमेट्री में किस कितने पोर्शन में आपका क्वाड्रेटिक आ सकता है, कितने में एपी आ सकता है और साथ ही साथ ज्योमेट्री में कितने पोर्शन में आपका सर्कल आ सकता है और कितने पोर्शन में कंस्ट्रक्शन आ सकता है। ये वीडियो बेसिक और स्टैंडर्ड दोनों बच्चों के लिए हेल्पफुल होगा क्योंकि मैं दोनों के दोनों पेपर को डिकोड करूंगा और जो भी पॉसिबल आउटकम होंगे वो आपको बताऊंगा, जो भी पॉसिबल कॉम्बिनेशंस होंगे वो भी आपको इस वीडियो में बताऊंगा। तो आपने सैंपल पेपर देखा होगा तो एक चीज बड़े अच्छे से रियलाइज कर लिया होगा कि भैया CBSE के सैंपल पेपर में ये चीज तो हमें पता ही चल गई है कि छह क्वेश्चन आपके दो मार्क्स के आएंगे, ठीक, चार क्वेश्चन आपके तीन मार्क्स के आएंगे, चार क्वेश्चन आपके चार मार्क्स के आएंगे। ये क्लियर है सबको। और सिक्स इंटू टू में आपके दो क्वेश्चन ऐसे होंगे जो आपके इंटरनल चॉइस होंगे। लेकिन ध्यान ये दीजिएगा कि दोनों के दोनों इंटरनल चॉइस ऐसे नहीं होंगे कि एक चैप्टर का अलग है और एक चैप्टर का अलग है। दोनों ही इंटरनल चॉइस में आपको ये चीज देखने को मिलेगी कि सेम चैप्टर से दोनों क्वेश्चन मिलेंगे। मतलब आप ये चूज कर सकते हो कि कौन सा क्वेश्चन आपके लिए टफ है और कौन सा क्वेश्चन ईजी है। सिमिलरली आपको सेक्शन बी में केवल और केवल एक क्वेश्चन ऐसा मिलेगा जिसमें आपको इंटरनल चॉइस मिलेगा और सेक्शन सी में आपके पास एक क्वेश्चन होंगे जो आपके पास इंटरनल चॉइस होंगे। ध्यान नहीं दीजिएगा सेक्शन सी में आपके पास दो क्वेश्चन केस बेस्ड क्वेश्चन भी होंगे, वो आपके लिए हेल्पफुल होंगे। क्लियर? चलिए अब आगे बढ़ते हैं, इसको डिकोड करने की कोशिश करते हैं। सबसे पहले मैं आपकी बात करूंगा कि सिलेबस क्या होने वाला है। सिलेबस में मैं आपको बता दूं कि अलजेब्रा से आपके पास आने वाले हैं क्वेश्चन दस नंबर के, लेकिन ये अलजेब्रा में केवल बात अलजेब्रा की नहीं है, अलजेब्रा में बात आपकी दो चैप्टर्स की है, वो है आपका क्वाड्रेटिक इक्वेशन और एक है आपका अरिथमेटिक प्रोग्रेशन। अरिथमेटिक प्रोग्रेशन। अब यहां पे देखिए जो पॉसिबल कॉम्बिनेशन है वो ये हो सकता है कि या तो क्वाड्रेटिक के चार हो और एपी के छह हो, या फिर क्वाड्रेटिक के पांच हो एपी के चार हो, या फिर क्वाड्रेटिक के छह हो, या फिर एपी के पांच और इन दोनों के पांच पांच, या फिर क्वाड्रेटिक के छह और एपी के चार। ये पॉसिबल कॉम्बिनेशन है। और रही बात इस बार के स्टैंडर्ड मैथ के पेपर सैंपल पेपर की, तो उसकी मैं बात आपको बता देता हूं। क्वाड्रेटिक इक्वेशन के आपके पास चार नंबर के क्वेश्चन आए थे, जिसमें से दो नंबर के दो क्वेश्चन आए हुए हैं, ठीक है, दो नंबर के दो क्वेश्चन आए हुए हैं। साथ ही साथ एपी की मैं बात करूं तो इसमें आपके पास छह नंबर का पेपर आया हुआ है, एक आपका दो इंटू वन है और एक क्वेश्चन आपका चार नंबर का है। तो यहां से आप समझ पा रहे होंगे कि एक पॉसिबल ये है कि एक बड़ा क्वेश्चन या तो अरिथमेटिक प्रोग्रेशन से आएगा या तो एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन से आएगा। मान लीजिए यहां पर यही कॉम्बिनेशन उल्टा कर दिया जाता तो इस बार क्वाड्रेटिक से आपका बड़ा क्वेश्चन आ जाता और एक वहां से छोटा आ जाता है। ये पॉसिबिलिटी यहां से दिख रही होगी।
अब आगे बात करते हैं ज्योमेट्री की। तो ज्योमेट्री में आपके पास दो चैप्टर हैं, पहला एक सर्कल और दूसरा ये है कंस्ट्रक्शन। अब एक चीज में एक चीज मैं आपको क्लियरली बता दे रहा हूं कि कंस्ट्रक्शन से केवल एक सवाल आएगा, या तो वो तीन नंबर का आएगा या तो वो चार नंबर का आएगा। इस बार के CBSE के सैंपल पेपर की अगर मैं बात करूं तो सर्कल से आपका एक है आपका सात नंबर का क्वेश्चन और कंस्ट्रक्शन से है आपका तीन नंबर का क्वेश्चन। रही बात सर्कल के कॉम्बिनेशन की, तो वो मैं आपको दिखा देता हूं। यहाँ मैंने थोड़ा सा गलत बोला, ये छह तीन नौ होगा ना, छह तीन नौ, सात तीन दस हो जाएगा। तो आपका सर्कल का जो कॉम्बिनेशन रहा है वो टू इंटू वन और फोर इंटू वन रहा है। और कंस्ट्रक्शन की अगर मैं बात करूं तो एक क्वेश्चन आया था आप थ्री इंटू वन का। अब यहीं पे चीजें उल्टी क्या हो सकती हैं, यहीं पर चीजें उल्टी ये हो सकती हैं कि हो सकता है कि फोर इंटू वन ये कर दे तो ये आपके पास कितना बचेगा, आपके पास पांच नंबर बचेगा। अब पांच में पॉसिबिलिटी ये होगी कि टू इंटू वन का एक क्वेश्चन होगा और थ्री इंटू वन का क्वेश्चन होगा। अब यहां से आप एक चीज क्लियरली समझ पा रहे होगे कि आपका एक चार नंबर का क्वेश्चन अलजेब्रा से होगा, एक चार नंबर का क्वेश्चन ज्योमेट्री से होगा। तो आपने एक चीज फिक्स कर लिया कि ज्योमेट्री और अलजेब्रा तो स्ट्रॉन्ग रखना ही करना है, क्योंकि आपके एक बड़े क्वेश्चन इन चार चैप्टर में से एक एक दोनों में से आ जाएंगे। ठीक, क्लियर। अब आगे बढ़ते हैं। आगे है आपका एप्लीकेशन ऑफ ट्रिग्नोमेट्री, जो कि एकदम क्लियरली आपको मैं डिफाइन कर दे रहा हूं कि वो आएगा आपका थ्री इंटू वन एक क्वेश्चन और एक क्वेश्चन फोर इंटू वन आएगा। क्योंकि एप्लीकेशन ऑफ ट्रिग्नोमेट्री से छोटे सवाल बनाना थोड़ा मुश्किल होता है, इसलिए एप्लीकेशन ऑफ ट्रिग्नोमेट्री से आपके पास एक क्वेश्चन थ्री इंटू वन का आएगा और एक क्वेश्चन फोर इंटू वन का। एक पॉसिबल कंडीशन ये भी है कि हो सकता है आपके साथ ऐसा कर दिया जाए थ्री इंटू वन और टू इंटू टू किया जाए, लेकिन ध्यान ये रखिएगा कि एप्लीकेशन ऑफ ट्रिग्नोमेट्री के दो छोटे छोटे क्वेश्चन बनाने से अच्छा है कि CBSE आपके लिए चार इंटू वन का एक क्वेश्चन बनाने की पूरी कोशिश करेगी और इस साल के सैंपल पेपर में यही चीज आपको देखने को मिलेगी। चलिए आगे बात करते हैं मेंसुरेशन की। तो मेंसुरेशन का भी बहुत क्लियर कट सॉल्यूशन आपके पास है। जो सरफेस एरिया एंड वॉल्यूम वाला चैप्टर है उसमें या तो क्या होगा आपको टू इंटू वन और फोर इंटू वन देखने को मिलेगा, या तो ये कॉम्बिनेशन आपको देखने को मिलेगी, या फिर आपको क्या देखने को मिलेगा थ्री इंटू टू का कॉम्बिनेशन देखने को मिलेगा। जो मैं लेफ्ट साइड में लिख रहा हूं ये इस बार के CBSE सैंपल पेपर का है, और जो मैं राइट साइड में लिख रहा हूं वो आपको पॉसिबल कॉम्बिनेशन बता रहा हूं कि जो कि जो चीज पॉसिबल हो सकती है। क्लियर। अब रही बात आखिरी चैप्टर that is statistics. तो स्टैटिस्टिक्स आपके पास आठ नंबर का आने वाला है, तो ध्यान ये रखिएगा कि इस बार का जो पेपर आया है CBSE का सैंपल पेपर, उसमें टू इंटू वन मतलब दो नंबर का एक क्वेश्चन और थ्री इंटू टू दो दो क्वेश्चन है। और मोस्ट प्रोबेबल मैं बता रहा हूं कि यही आपको देखने को भी मिलेगा, क्योंकि ज्यादा से ज्यादा ये तो या, या तो ये कर सकते हैं फोर इंटू वन और टू इंटू टू आपके लिए कर सकते हैं, या तो ये वाली कॉम्बिनेशन देखने को मिलेगी। और कतई आप ये मत सोचिएगा कि फोर इंटू टू की कॉम्बिनेशन आपको देखने को मिलेगी, ये बहुत रेयर केस होगा, या तो ये पॉसिबिलिटी होगी या तो ये पॉसिबिलिटी होगी। तो ये है CBSE का सैंपल पेपर, जहां से आप एक चीज रियलाइज कर पा रहे होंगे कि आपके पास एक चार नंबर का क्वेश्चन कहां से आएगा, अलजेब्रा से आएगा।
एक चार नंबर का क्वेश्चन आपका कहां से आएगा, ज्योमेट्री से आएगा। एक चार नंबर का क्वेश्चन आपका एप्लीकेशन ऑफ ट्रिगो से आएगा। एक चार नंबर का क्वेश्चन आपका या तो सरफेस एरिया एंड वॉल्यूम से आएगा या फिर आपका स्टैटिस्टिक्स से आएगा। ये मोस्ट प्रोबेबल कंडीशन होने वाली है। इसी प्रकार से आपको अपनी प्रिपरेशन रखनी है। तो एक बार जरूर कमेंट करके बताइएगा कि ये आ, ये जो मैं आपके लिए पॉसिबल आउटकम बता रहा हूँ ये आपको कैसा लग रहा है। इससे आपको पेपर को एनालाइज करने में और अपनी प्रिपरेशन को और बढ़िया तरीके से करने में कितनी हेल्प हो रही है उसको कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। अब मैं थोड़ी सी आपके लिए एक और हेल्प कर देता हूँ। बेसिक मैथ का जो पॉसिबल आउट कॉम्बिनेशन था वो मैं अगर आपको दिखा दूं तो आपको ज्यादा चीजें क्लियर हो जाएंगी। अगर मैं बात करूं क्वाड्रेटिक इक्वेशन की तो इस बार आया था आपका टू इंटू वन और थ्री इंटू वन। और रही बात एपी की मैं बात करूं तो ये हो जाएगा आपका टू इंटू वन और थ्री इंटू वन। अब यहीं पर आप ये चीज एक चीज समझ पा रहे होगे कि अगर ऐसा कॉम्बिनेशन हुआ तो एल्जेब्रा से आपके चार नंबर के क्वेश्चन नहीं आएंगे, लेकिन बड़े क्वेश्चन आपको दोनों चैप्टर से दिखेंगे तीन तीन नंबर वाले में। अब आगे बात करते हैं, आपका नेक्स्ट चैप्टर है आपका स्टैटिस्टिक्स, नहीं स्टैटिस्टिक्स नहीं, जियोमेट्री और सर्कल की बात करते हैं सबसे पहले। तो सर्कल की बात करूं तो टू इंटू वन और थ्री इंटू वन का एक कॉम्बिनेशन है, और कंस्ट्रक्शन की अगर मैं बात करूं तो फोर इंटू वन, मतलब डिफाइंड है कि यहां से एक चार नंबर का क्वेश्चन आपका निकलेगा ही निकलेगा। आगे बढ़ते हैं, that is two into one और फोर इंटू वन। तो यहां से आपको समझ में आ रहा है छह नंबर का क्वेश्चन। और अगर मैं जो इसकी बात करूं आपके जो पहले इसके पेपर है, मतलब कि स्टैंडर्ड पेपर की मैं बात करूं तो वहां पे भी सेम कॉम्बिनेशन आपको देखने को मिल रही थी। तो इसका मतलब मोस्ट प्रोबेबल यही कॉम्बिनेशन आपको देखने को मिलेगी। और स्टैटिस्टिक्स की अगर मैं बात करूं इस बार के पेपर की तो यहाँ पे बेसिक मैथ में जो पूछी गई चीजें टू इंटू टू और फोर इंटू वन। तो यहाँ पर भी मैंने आपसे कहा था कि एक पॉसिबल कॉम्बिनेशन यह है कि फोर इंटू वन और टू इंटू टू वो आपको बेसिक मैथ में देखने को मिल रही होगी। तो यहां से आप एक चीज एनालाइज कर पा रहे होगे कि दोनों के दोनों पेपर में पैटर्न चेंज हो सकता है। हमारी आदत क्या होती है कि हम जैसा सैंपल पेपर देखते हैं वैसा ही अपने दिमाग में बैठाने लगते हैं। ऐसा बिल्कुल नहीं होना चाहिए। बस आपको एक आइडिया होना चाहिए कि बड़े क्वेश्चन कहाँ से पूछे जा सकते हैं और छोटे क्वेश्चन कहाँ से पूछे जा सकते हैं। तो आपको ये पूरी की पूरी एनालिसिस कैसी लगी यार कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। और अगर कमेंट्स भर भर के आते हैं, हंड्रेड से ज़्यादा कमेंट्स आते हैं और लगभग 500 लाइक्स आते हैं, तो हम साइंस के लिए भी आपके लिए पॉसिबल आउटकम वाली वीडियो जरूर बनाएंगे। साथ ही साथ मैं आप सभी लोगों के साथ एक और चीज़ शेयर करना चाहता हूँ। मुझे पता है कि आप लोग मेरे चैनल को अपने जूनियर्स को जरूर रिकमेंड करते होंगे। जो बच्चे अब क्लास नाइन टू टेंथ में मूव कर रहे होंगे वो NTSE के लिए मेरा चैनल जरूर यूज कर रहे होंगे। और आप सभी लोगों ने बहुत अच्छे तरीके से मेरे साथ प्रिपरेशन किया था NTSE का। तो आप सभी लोग अपने जूनियर्स को चैनल को रिकमेंड करिए। और उन सभी बच्चों को मैं एक बात और बताना चाहता हूँ कि एज you know कि I am also available on Unacademy, वहाँ पर मैं फ्री क्लासेस लेता हूँ, पेड क्लासेस लेता हूँ। अभी मैं बच्चों के लिए आरंभ टू पॉइंट ओ भी चला रहा हूँ, जहाँ पर मैं मैथ पढ़ा रहा हूँ बच्चों को।
अनअकैडमी भी लगातार कोशिश करता है कि बच्चों को किस तरीके से चीज़ें बताई जा सके, उन्हें चीज़ें बताई जा सके कि भाई भविष्य में आपको चीज़ें कैसे करनी है। तो अनअकैडमी ने सभी बच्चों के लिए एक ओरिएंटेशन वीक डिज़ाइन किया है जो कि स्टार्ट हो रहा है ग्यारह अप्रैल से। तो आप सभी लोग अपने जूनियर्स को कहिए कि वो भी ज्वाइन करें, सेशंस देखें, उन्हें चीज़ें पता चलेंगी कि जो कंपटीशन होता है वो क्या होता है, किस तरीके से आप प्रिपरेशन कर सकते हैं। अच्छे अच्छे एडुकेटर हैं इस चैनल पर, अनअकैडमी के प्लेटफॉर्म पर, तो वहां पर इन टीचर्स की क्लासेस हैं, ग्यारह तारीख से स्टार्ट हो रही है, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह और सत्रह तारीख को। तो मस्ट वो ज्वाइन कर सकते हैं और सेशन की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। तो मेक श्योर अपने दोस्तों के से कहिए कि वो सेशन को ज्वाइन करें। और ज्वाइन करने के लिए अगर कोई आपसे कोड मांगा जाता है तो आप KJFLIVE यूज कर सकते हैं, बच्चों को आप रिकमेंड कर सकते हैं। चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद वीडियो देखने के लिए। Bye bye, take care, love you all and.